इस वीडियो में बात करेंगे idfc first bank के बारे में, जहां पे Q3 को लेकर कुछ अपडेट्स निकल के आ रहा है। Q3 मतलब दोस्तों अगर हम बात करें रिजल्ट्स के पहले काफ़ी सारे प्रीव्यू आपको देखने को मिलता है अलग अलग ब्रोकर की तरफ से या फिर कह सकते हो अलग अलग एनालिस्ट की तरफ से, मतलब कह सकते हो कुछ प्रीव्यू कुछ अपडेट देखने को मिलता है कि इतना तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है, कह, कह सकते हो जो भी है। तो वो कुछ अपडेट्स निकल के आया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे एम के की तरफ से और यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल की तरफ से जो भी यहाँ पे निकल के आ रहा है अपडेट्स। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए एंड अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं और शेयर नहीं किया है तो वो भी कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। डायरेक्ट चलते हैं, देख लेते हैं और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में एक एक करके सारी चीज़ें हम देख लेंगे। आज के दिन कितना डिलीवरी में बाई हुआ वो भी हम देखते हैं देखेंगे इस वीडियो में। आज के दिन की अगर हम बात करेंगे तो अठारह जनवरी को स्टॉक में one point five eight percent की तेज़ी के साथ क्लोजिंग जो है देखने को मिला। ऑलरेडी अगर हम बात करेंगे तो डेढ़ परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी में कह सकते हो क्लोजिंग हुआ। प्रीवियस क्लोज के आसपास जो कह सकते हो यहाँ पे, मतलब कह सकते हो यहाँ पे आज का ओपन क्या है पचासी पॉइंट बीस का, प्रीवियस क्लोज पचासी पॉइंट बीस का है। तो वहीं पे ओपन हुआ जहाँ पे प्रीवियस क्लोज था। एटी सेवन का कह सकते हो यहाँ पे एटी सेवन पॉइंट फिफ्टीन का हाई लगाया, eighty four point four five का लो लगाया आज के दिन अगर हम बात करेंगे यहाँ पे। और उसके बाद दोस्तों अब देखिए यहाँ पे जो भी है पिछले पाँच दिन की अगर हम बात करेंगे zero point one seven percent का रिटर्न देखने को मिला है। पिछले वन मंथ में चार परसेंट का गिरावट में है वो three point double nine percent, लगभग यहाँ पे चार परसेंट के आसपास three point double nine percent की गिरावट में है एक महीने की अगर हम बात करेंगे। पिछले छः महीने में आप देखेंगे तो पाँच परसेंट से भी ऊपर का तेजी में है five point eight one percent का। और बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो पिछले एक साल में स्टॉक फोर्टी फाइव परसेंट की तेजी में है और अपने जो वन ईयर का हाई है उससे थोड़ा नीचे ट्रेड कर रहा है अभी टाइम में। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि अगर हम बात करें रिजल्ट्स मतलब के ऊपर क्वार्टर थ्री का क्या हमें डाटा जो भी निकल के आ रहा है तो IDFC First Bank Q three net profit seen up thirty six point five percent year on year basis पे। और जो भी आप यहाँ पे नंबर्स भी दिया गया है, जो भी अगर हम बात करें एम के की तरफ से ये कुछ कह सकते हो, एम के के अकॉर्डिंग कह सकते हो यहाँ पे कुछ आ रहा है निकल के, एक्सपेक्टेड किया जा रहा है इतना कुछ। Net interest income and is expected to increase by twenty six percent year on year basis पे। तो देखेंगे नेट इंटरेस्ट इनकम का एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स परसेंट इंक्रीज होगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और up four point eight percent quarter on quarter basis पे टू आर एस इकतालीस सौ उनचालीस करोड़ अकॉर्डिंग टू एम के। आप देखेंगे यहाँ पे जो भी न्यूज़ निकल के आ रहा है तो आप अभी देख सकते हैं यहाँ पे शुद्ध ब्याज कह सकते हो, आय में कह सकते हो सालाना छब्बीस प्रतिशत कह सकते हो कि क्यू वन क्यू बेसिस पे, और जो भी आप देखेंगे यहाँ पे बढ़ने की उम्मीद होने की उम्मीद है एम के के अनुसार इकतालीस सौ उनचालीस करोड़ जो भी आप देखेंगे यहाँ पे। तो एम के का जो भी प्रोडिक्शन है यहाँ पे निकल के आ रहा है, एक्सपेक्टेशन जो भी हमें देखने को मिल रहा है। बाकी आप देखेंगे यहाँ पे उसके बाद हम लोग यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल की तरफ से भी कुछ यहाँ पे कह सकते हो प्रीव्यू निकल के आ रहा है, उसके भी ऊपर हम बात करेंगे, जो कि वीडियो पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। एम के ने कह सकते हो यहाँ पे बैंकिंग क्षेत्र के कह सकते हो लिए अपने तीसरी तिमाही का कह सकते हो अक्टूबर दिसंबर जो भी कहेंगे यहाँ पे चौबीस की आय का अनुसार अनुमान जारी किया है, अनुमान कह सकते हो। एक ब्रोकरेज हाउस को उम्मीद है कि IDFC first bank रुपए का शुद्ध लाभ दर्ज करेगा, जो भी अगर हम बात करेंगे और बात करेंगे यहाँ पे और और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। इनका कहना है आप देखेंगे साल दर साल यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे thirty six point five percent के अधिक मतलब यहाँ पे होगा। और बाकी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर हम बात करेंगे तो नाइन पॉइंट नाइन परसेंट के जो भी आप कहेंगे यहाँ पे कुछ इतना करोड़ देखने को मिला है देखेंगे। और देखेंगे नेट इनकम और देखेंगे net interest income N I is expected to increase twenty six percent year on year basis पे। तो कह सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ट्वेंटी सिक्स परसेंट इंक्रीज करने का एक्सपेक्ट किया जा रहा है यहाँ पे नेट इंटरेस्ट इनकम का। और up four point eight percent quarter on quarter basis पे और कुछ इकतालीस सौ उनचालीस करोड़ अकॉर्डिंग टू एम के आप देखने को मिल रहा है। बाकी अगर हम बात करेंगे pro provision operating profit P P O P is likely to rise by thirty one point nine percent year on year basis पे और up eleven percent on quarter on quarter basis पे जो भी है सोलह सौ छिहत्तर करोड़ आप देखेंगे यहाँ पे जो भी देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और जो भी डिस्क्लेमर भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, जो भी हमें देखने को मिला, मतलब इनका अनुमान निकल के आ रहा है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे तो वो तो आने के बाद ही पता चलेगा क्या है, दूध का दूध और पानी का पानी अगर हम बात करें जो भी कह सकते हो कि आने के बाद ही हमें पता चलेगा कि हमें क्या देखने को मिल रहा है। और ये कुछ एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है, कुछ अपडेट्स आ रहा है दोस्तों एमके की तरफ से। बात करेंगे यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल की तरफ से भी कुछ अपडेट निकल के आ रहा है। देखिए यहाँ पे IDFC first bank quarter three net profit seen, इनका कहना है कि twenty eight point five percent year on year basis पे। वहीं एमके का क्या कहना है उसके ऊपर देखेंगे यहाँ पे, जो मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कह सकते हो प्रॉफिट ऑन थर्टी सिक्स परसेंट से भी ऊपर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एमके का कहना है। और मोतीलाल ओसवाल का क्या कहना है कि twenty eight point five percent year on year basis पे और आर एस कुछ इतना करोड़ देखेंगे यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल का कहना है। Net income N I expected to increase by twenty seven point two percent on year on basis पे और five point eight percent quarter on quarter basis पे कुछ इतना crore according to Motilal Oswal. According to Motilal Oswal कुछ एक्सपेक्टेशन हमें देखने को मिल रहा है, कुछ कह सकते हो अपडेट। और बाकी Motilal Oswal has come out with the its third quarter October December twenty four earning estimated for the banking and insurance sector the brokerage house expert IDFC first bank to report net profit कुछ इतना अट्ठाईस पॉइंट पाँच percent year on year basis पे और three point four percent quarter on quarter basis पे कुछ यहाँ पे। और net interest income N I expected to increase, आप देखेंगे यहाँ पे एन आई का एक्सपेक्ट किया जा रहा है कितना इंक्रीज होने का twenty seven point two percent का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, five point eight percent quarter on quarter basis पे कुछ इतना करोड़ आप देखेंगे अकॉर्डिंग टू मोतीलाल ओसवाल। बाकी ये कुछ अपडेट निकल के आ रहा है दोस्तों अगर हम बात करेंगे क्वार्टर को लेकर मोतीलाल ओसवाल की तरफ से, अगर हम बात करेंगे ब्रोकरेज रिसर्च और वहीं भी अगर हम बात करें तो एमके की तरफ से, तो आपको क्या लगता है कि क्या हमें देखने को मिलने वाला है, आपका क्या अनुमान है इसको लेकर, आपका क्या एक्सपेक्टेशन है, नीचे प्लीज़ नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। फिलहाल अगर हम बात करें यहाँ पे और जो भी इन्फॉर्मेशन है सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई दिया कि आप देख सकते हो बढ़कर होने की उम्मीद है मोतीलाल ओसवाल के अनुसार अगर देखा जाए जो भी हमें देखने को मिल रहा है। बाकी अगर हम बात करेंगे ऑलरेडी यहाँ पे मर्जर से रिलेटेड न्यूज़ निकल के आया था उसके ऊपर मैंने आपको ऑलरेडी बताया ही है। ऑलरेडी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो कि आपको पता ही है सारी चीज़ें एक एक करके जी, मर्जर यहाँ पे अनाउंस कह सकते हो, यहाँ पे मर्जर के बाद कह सकते हो कितना शेयर हमें मिलने वाला है, जिसके पास आईडीएफसी का आईडीएफसी का जिसके पास यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कह सकते हो लगभग यहाँ पे सौ शेयर है, जिसके पास आईडीएफसी का सौ शेयर है उसको idfc first bank का एक सौ पचपन शेयर फ्री मिलने वाला है। ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही बताया हुआ है। जिसके पास आईडीएफसी का सौ शेयर है उसको idfc first bank का एक सौ पचपन शेयर मिलने वाला है मर्जर के बाद। और बाकी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे आज के दिन परफॉर्मेंस क्या देखने मिला उसके ऊपर, एक तो स्टॉक में तेजी देखने को मिला डेढ़ परसेंट से भी ऊपर का, मार्केट क्लोज होने के बाद भी तेईस हज़ार दो सौ अठहत्तर क्वान्टिटी बाई साइड में एम ऑर्डर यहाँ पे लगा हुआ है। डिलीवरी पोजीशन की बात करेंगे अठारह जनवरी का क्या देखने को मिल रहा है, जो कि है तीन करोड़ सत्ताईस लाख तिरसठ हज़ार बाईस क्वान्टिटी ट्रेड हुआ है, तीन करोड़ सत्ताईस लाख तिरसठ हज़ार बाईस क्वान्टिटी ट्रेड हुआ है, जिसमें से तिरासी लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ अट्ठाईस क्वान्टिटी डिलीवरेबल क्वान्टिटी है। Twenty five point five six percent का क्वान्टिटी डिलीवरी में बाई किया गया है। आज के दिन अगर हम बात करें एटीन्थ जो कह सकते हो जनवरी को, अठारह जनवरी को पच्चीस परसेंट से भी ऊपर का डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिला है, twenty five point five six percent delivery percentage, जो कि क्वान्टिटी ट्रेड हुआ है तीन करोड़ सत्ताईस लाख तिरसठ हज़ार बाईस, जिसमें से तिरासी लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ अट्ठाईस क्वान्टिटी डिलीवरी में बाई किया गया है, मतलब डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिला है। Percentage of deliverable quantity to traded quantity twenty five point five six percent. बाकी दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आज की इस वीडियो में कुछ यही था, और वहीं पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी दिखाई दिया है। बाकी वॉल्यूम भी आप यहाँ पे कुछ देख सकते हो, वो कुछ पहले का जो भी निकल के आ रहा है। प्राइस परफॉर्मेंस भी आप यहाँ पे देखेंगे जो भी देखने को मिल रहा है। और according to money control user eighty six percent लोग कह रहे हैं बाई, फोर्टीन परसेंट लोग कह रहे हैं sell. Eighty six percent of money control user recommend buying IDFC first bank. बाकी आपका क्या कहना है स्टॉक के ऊपर नीचे कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आज के लिए कुछ इतना ही, और वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। आपको क्या लगता है क्वार्टर बेसिस पर रिजल्ट्स आने वाला है तो किसका आपको लगता है किसका मुताबिक यहाँ पे अगर देखा जाए तो सही निकल के आ रहा है जो भी है, कितना आपको लगता है कि ग्रो होने वाला है, नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा प्लीज़। फिलहाल आज के लिए कुछ इतना ही, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे इन्फॉर्मेशन के साथ। बाकी दोस्तों अगर हम बात करें तो रिजल्ट आने के बाद तो पता चल ही जाएगा कितना आ रहा है। बाकी ये कुछ एक्सपेक्टेशन था, कुछ ब्रोकर्स का कह सकते हो कहना था जो भी है मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है, अदरवाइज इग्नोर इट. वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।